Hey guys this is Karishma Chauhan welcome back to my channel. तो सर्दियों का मौसम चल रहा है और बाज़ार में इतने फ्रेश फ्रेश हरे हरे एकदम हरे टमाटर जैसे आंवला आ रहे हैं। क्योंकि आंवला बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है बालों के लिए, स्किन के लिए, नेल्स के लिए, अच्छी स्किन के लिए, डाइजेस्ट सिस्टम के लिए। लेकिन कसेला होने की वजह से ना आंवला सब लोग नहीं खा सकते तो इसलिए हम उसका एक तरीका अपनाते हैं। हम बनाएँगे यहाँ पे आंवला की छोटी छोटी गोलियाँ जिसे बोलते हैं आंवला के गटागट। तो इनमें ना आंवला का आपको भरपूर पोषक तत्व भी मिलेंगे सारे के सारे और आपको खाने में प्रॉब्लम भी नहीं होंगी। तो आप ये ज़रूर से बनाकर ट्राई करें, इससे ना आपको भी खाने में आंवला एकदम अच्छा लगेगा और बच्चे तो मांग मांग के खाएँगे। तो सबसे पहले क्या करना है, जो आंवला है उसको धोकर अच्छे कपड़े से पोंछ लेना है और उसके बाद आंवला के बीज हटाकर आंवला को इस तरह से कट कर लेना है। अगर आंवला के ऊपर हल्के से दाग होना तो आप इस तरह का चाकू लें और ऊपर की स्किन आप हल्के हल्के निकाल सकते हैं, जिससे आपके जो आंवला है वो दाग रहित हो जाएँगे और एकदम फ्रेश आंवला आपको मिल जाएँगे। लेकिन हद से ज़्यादा अगर दाग हो तो आप उस टाइप के आंवला यूज़ ना लें, एकदम हल्के हल्के अगर दाग हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने सारे के सारे आंवला के बीज निकाल लिया और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया। तो अब लेना है एक मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में सारे के सारे आंवला को ऐड करना है और बिना पानी डाले आपको यहाँ पे इसका फ़ाइन पेस्ट बनाना है। ध्यान रखना पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना। तो अब ना यहाँ पे अगले प्रोसेस पे चलते हैं। कढ़ाई चढ़ाई, उसमें सारा का सारा ये जो आंवला का पेस्ट है वो ऐड करना है आपको और ऐड करने के बाद लगातार चलाते रहना है। तो अब आपने देखा यहाँ पे मैं लगातार चला ही रही हूँ। तो आंवला के अंदर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो यहाँ पे हमें दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए निकाल लेना है। तो उसके बाद हम यहाँ पे इसका आगे का प्रोसेस बताएँगे। तो यहाँ पे चलाते चलाते डेढ़ से दो मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। पंद्रह से बीस सेकंड और चलाने के बाद ना अब यहाँ पे आंवला का जो पानी है वो निकल चुका है। तो यहाँ पे मिठास के लिए गुड़ ऐड करना है, तीन चौथाई भाग गुड़ ऐड करा। मैंने बताया आपको उसी कप से मैंने आंवला लिया था और उसी कप से तीन चौथाई भाग मैंने यहाँ पे गुड़ लिया। आप जिस भी कप से आंवला ले उससे थोड़ा सा हल्का कप ना खाली रखें, वही आपका एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट है गुड़ लेने का, इस बात का ध्यान रख सकते हैं आप। तो अब ना गुड़ को मैंने पीसेस में पहले ही तोड़ लिया था, जिससे गुड़ को मेल्ट होने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा गुड़ प्रॉपर मेल्ट हो चुका है और आंवला का जो मिक्सचर है उसका कलर भी प्रॉपर चेंज हो चुका है। तो अब ना इसमें टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे जो मसाले हैं वो ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे थोड़ी देर और चला लूँगी, जिससे गुड़ के छोटे छोटे दाने हैं वो भी यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो जाएँ, क्योंकि गुड़ जब हमारा प्रॉपर मेल्ट होगा तभी हमारी यहाँ पे गोलियाँ अच्छी बनेगी। तो एक चम्मच के करीब भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब हींग, एक चम्मच के करीब अजवाइन ऐड करी है और यहाँ पे आधे चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर, आधे चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर, आधे चम्मच के करीब काला नमक और आधे ही चम्मच के करीब सफ़ेद नमक का यूज़ करा है और एक चम्मच भर के हमने यहाँ पे अमचूर पाउडर यूज़ करा है। इनको अच्छे से मिक्स करना है। तो इतने सारे जब आप मसाले डालेंगे तो देखा आंवला की जो हमारी gatagat वाली गोलियाँ हैं वो कितनी अच्छी और डिलीशियस बनकर तैयार होगी। बच्चे तो मांग मांग के खाएँगे कि मुझे चाहिए मुझे चाहिए। तो सर्दियों के मौसम में एक बार बनाकर रखें और छः से सात महीनों तक आप इसे आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे एल्यूमिनियम के या फिर स्टील के या फिर लोह के बर्तन में ना रखें, कांच या फिर प्लास्टिक के बर्तन में रखें ताकि आपके ये छः महीने से एक साल तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो मसाले डालने के बाद भी एक बार कम से कम चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर इन्हें अच्छे से चला लिया, जब तक कि हमारा ये जो मिक्सचर है वो हल्का सा सूखा ना हो जाए मतलब ड्राई ड्राई सा ना लगने लग जाए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा मिक्सचर यहाँ पे सूखा सूखा हो गया है। तो बस अब ढक्कन देकर इसे दो घंटे के लिए रख देना है। तो दो घंटे बाद हमारा मिक्सचर ठंडा भी हो गया और प्लस गोलियाँ बनाने के लिए हमारा रेडी भी है मिक्सचर अब। तो अब ना थोड़ा सा पार्ट लेना है, जितने साइज़ की आपको गोलियाँ बनानी हो उस उस जो है मिक्सचर को हाथ में लेना है। उसके बाद हाथ से इस तरह से राउंड बनाएँ और राउंड बनाने के बाद ना चीनी की कोटिंग ऊपर कर दें, जिससे हमारी गोलियाँ और ज़्यादा डिलीशियस हो जाएँगी। तो यहाँ पे चीनी का पाउडर में मैंने अच्छे से एक गोली को कोट कर दिया है और उसके बाद मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ। देखा, एकदम बाज़ार जैसी आंवला की gatagat वाली गोलियाँ बनकर तैयार है। तो मैंने एक गोली बना के आपको बता दी, लेकिन एक गोली और बता देती हूँ। आप साइज़ जो है वो अपनी पसंद अनुसार छोटा बड़ा रख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपको एक साइज़ की गोलियाँ बनानी हो तो किसी चम्मच का मेज़रमेंट यूज़ कर सकते हैं। चम्मच से आप छोटा छोटा पार्ट लें, जिससे आपकी गोलियाँ एकदम बराबर बनेंगी। मैं तो यहाँ पे एवरी डे वीडियो बनाती हूँ तो मुझे इस बात का अंदाज़ा रहता है, इसलिए मुझे चम्मच की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप चम्मच का यूज़ करें, आपकी गोलियाँ एकदम बराबर बनेगी। तो इस तरह से मैंने सारी की सारी गोलियाँ बना ली और फटाफट से हमारी सारी की सारी गोलियाँ रख देते हैं। और आप जो मैंने बात बताई है उसका ज़रूर से ध्यान रखें कि आप इनको कांच के या फिर प्लास्टिक के बर्तन में, डिब्बे में स्टोर करके रखें। आपकी गोलियाँ छः महीने से एक साल तक आप स्टोर करके रखें और खाएँ तो बहुत अच्छा काम करेगी। और एक बार सर्दियों के मौसम में गोलियाँ बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो मैं आपको एक गोली अंदर से तोड़ के बताती हूँ। देखा क्या मस्त कलर है, क्या मस्त लुक आ रहा है, कितनी अच्छी है, बनाकर ज़रूर ट्राई करें।